Hey guys, welcome back to my channel. Drama के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन को देखते हैं जिसका नाम सूजी है, जो कि एक कंपनी आई होती है और अपना जॉब एप्लीकेशन फॉर्म भर रही होती है, लेकिन उसके पास पेन नहीं होता तो वो साइड में बैठे लड़के से पेन मांगती है और कहती है कि देखो इतनी बड़ी कंपनी है और यहाँ पर एक पेन तक नहीं है, लगता है कि इस कंपनी की हालत बहुत ही ख़राब है। फिर वो देखती है कि ये लड़का अपना लैपटॉप भी लेकर आया है तो वो उससे कहती है कि क्या इस कंपनी की हालत इतनी ख़राब है कि खुद का लैपटॉप भी लाना पड़ेगा। जिसके बाद वो फॉर्म फिल कर रही होती है तो पेन चल नहीं रहा होता है तो वो पेन को झटकने लगती है और गलती से सारी इंक इस लड़के की टी शर्ट पर लग जाती है। तो सूजी कहती है कि सॉरी लाओ मैं साफ़ कर देती हूँ। तभी यहाँ पर एक एम्प्लॉय आता है और कहता है कि बॉस मीटिंग का टाइम हो गया है और वो सूजी से कहता है कि तुम न्यू कमर हो ना, तुम गलत रूम में आ गई हो। अब ये लड़का मीटिंग में जाने के लिए अच्छे से रेडी होता है, जो कि इस कंपनी का सीईओ है और हमारे ड्रामा का हीरो, जिसका नाम गोई है। गोई उस लड़के से कहता है कि इस लड़की को सौ पेन दे दो और ये बोलकर वो चले जाता है। और सूजी सोचने लगती है कि ये सिचुएशन तो काफ़ी एम्बेरसिंग थी, लेकिन यार ये बॉस तो बहुत ही ज़्यादा हैंडसम है। जिसके बाद सूजी इस कंपनी में काम करने लगती है और वो हर टाइम गुई को देखा करती है क्योंकि वो उसे लाइक करने लगी है। नेक्स्ट सीन में वो उसके लिए सूप बना कर लाती है और कहती है कि ये मैंने अपने हाथों से बनाया है, लेकिन वो उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेता। तो सूजी सोचती है कि शायद वो मुझे लाइक नहीं करता। नेक्स्ट सीन में सूजी अपनी फ्रेंड यूरी के साथ जा रही होती है, तभी उन्हें रास्ते में एक ओल्ड अंकल मिल जाते हैं जिनकी तबीयत काफ़ी बिगड़ रही थी। सूजी उनकी हेल्प करने लगती है तो यूरी रोकती है और कहती है कि इन ओल्ड अंकल पर बिलीव मत करो, क्या पता कोई फ्रॉड हो। लेकिन सूजी यूरी की बात नहीं सुनती और अंकल को लेकर हॉस्पिटल आ जाती है। अंकल इसे हेल्प करने के लिए थैंक यू कहते हैं तो सूजी कहती है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं, आप मेरी ग्रैंड माँ की उम्र के हैं और मैं ओल्ड लोगों को ऐसी हालत में नहीं देख सकती। तभी यहाँ पर अंकल का असिस्टेंट आ जाता है और वो सूजी से हेल्प करने के लिए थैंक यू कहता है। फिर सूजी अंकल से कहती है कि मैं कल आपसे फिर मिलने आऊँगी। नेक्स्ट सीन में असिस्टेंट सूजी को अपने साथ घर ले आता है तो सूजी पूछती है कि क्या अंकल इतनी जल्दी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गए। तो असिस्टेंट उसे बताता है कि हमारे चेयरमैन तुम्हें अपनी डॉटर इन लॉ बनाना चाहते हैं। तो सूजी कहती है कि लेकिन ये सही नहीं होगा क्योंकि मैं तो ऑलरेडी किसी और को लाइक करती हूँ। तभी यहाँ पर गुई आता है और वो कहता है कि अगर मैं कहूँ कि तुम्हारी शादी मुझसे होने वाली है तो क्या तुम हाँ कहोगी। फिर असिस्टेंट सूजी को एक साल का कॉन्ट्रैक्ट दिखाता है जिसे देखकर सूजी शॉक्ड होती है। फिर गुई उसे बताता है कि तुमने ग्रैंडपा की जान बचाई थी, इसलिए उन्हें लगता है कि तुम एक अच्छी डॉटर इन लॉ बन सकती हो और वो उसे एक मिलियन भी देने के लिए कहता है। सूजी मन में सोचने लगती है कि अच्छा तो ये इसलिए क्योंकि मैंने ग्रैंडपा की जान बचाई थी, मुझे तो लगा कि बहुत सच में मुझे लाइक करने लग गई। लेकिन फिर सूजी के मन में आता है कि इन एक मिलियन से मैं अपनी ग्रैंडमा का इलाज करवा सकती हूँ, इसलिए वो कहती है कि मुझे ये डील मंजूर है, चलो हम शादी कर लेते हैं। नेक्स्ट सीन में दोनों मैरिज सर्टिफिकेट ले लेते हैं, जहाँ पर सूजी बहुत खुश थी और उसे कहती है कि चलो साथ में एक फ़ोटो लेते हैं। तो गुई कहता है कि सॉरी मुझे फ़ोटोज़ लेना पसंद नहीं और वैसे भी अभी मुझे कुछ काम है तो तुम कंपनी अकेले चली जाओ। ये बोलकर वो अपने असिस्टेंट के साथ जाने लगता है। फिर वो मैरिज सर्टिफिकेट देखकर स्माइल कर रहा होता है। असिस्टेंट कहता है कि बॉस आप मिस सूजी से शादी करके बहुत ही खुश हैं, तो फिर आप उनके साथ ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हैं।
गुई उससे कहता है कि ज़्यादा मत बोलो। एक्चुअल में गुई भी सूजी को बहुत लाइक करता है, लेकिन वो अपनी फीलिंग्स बताता नहीं है। जब सूजी उसे देखा करती थी तो उसे बहुत अच्छा लगता था और जब वो उसके लिए सूप बनाकर लाई थी तब भी उसे बहुत खुशी हुई थी। बाद गुई पुरानी बातें याद करने लगता है और हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि स्कूल टाइम में उसके क्लासमेट उसे बुली कर रहे थे। तभी यहाँ पर सूजी ने उसकी हेल्प की थी, लेकिन इसके कुछ टाइम बाद वो दूसरे स्कूल में ट्रांसफ़र हो गया था। तो वो सोचता है कि शायद इसीलिए उसे मैं बिल्कुल भी याद नहीं हूँ। फिर असिस्टेंट गुई से कहता है कि बॉस अगर आप इतना कोल्ड बिहेव करते रहेंगे तो बर्फ़ की तरह जम जाएंगे। आप लकी है कि हम सब आपके साथ प्लान में मिल गए, तभी आपकी मिस सूजी के साथ शादी हो पाई। तो गुई कहता है कि मैंने सूजी को अपना मोबाइल देखते हुए देखा था, एक्चुअल में उसे कोल्ड टाइप के लड़के बहुत पसंद है, इसीलिए मैं ऐसे बिहेव कर रहा हूँ। इधर हम सूजी को देखते हैं जो कि ये सोच रही होती है कि अब मैं अपनी ग्रैंडमा का अच्छे से इलाज करवा पाऊंगी। तभी सूजी की नज़र एक आंटी पर जाती है जो कि अपने बच्चों से कॉल पर बात कर रही थी। उन्हें देखकर सूजी सोचने लगती है वो लोग कितने लकी होते हैं जिनके पास मॉम होती है। नेक्स्ट सीन में हम एक लेडी को देखते हैं जिन्हें पता चलता है कि उनकी खोई हुई बेटी ऑर्फनेज में है, जो सुनकर वो बहुत खुश हो जाती है कि अब मुझे अपनी खोई हुई बेटी मिल जाएगी। नेक्स्ट सीन में सूजी गुई के साथ उसके घर आ जाती है और कहती है कि तुम्हारा घर तो बहुत ही अच्छा है। तभी यहाँ पर शाओ नाम की लड़की आती और वो सूजी से कहती है कि तुम मेरे हस्बैंड के साथ क्या कर रही हो। गुई उसे कहता है कि साओ तुम एक्टिंग करना बंद करो, तुम मेरी बहन के जैसी हो। ये सुनकर सूजी स्माइल करने लगती है तो साओ उससे कहती है कि तुम स्माइल क्या कर रही हो, अगर गुई मुझे नहीं मिलेगा तो तुम्हें भी नहीं मिलेगा, क्योंकि तुम्हें नहीं पता कि गुई जेंग फैमिली की बेटी के साथ इंगेज्ड है। गुई कहता है कि जेंग फैमिली की खोई हुई बेटी कभी मिली ही नहीं, तो ऑफकोर्स ये एंगेजमेंट कोई मायने की नहीं है। शाओ कहती है कि लेकिन जेंग फैमिली को ये गुड न्यूज़ मिल गई है कि उनकी खोई हुई बेटी के बारे में उन्हें पता लग गया है। ये सुनकर सूजी मन में सोचने लगती है कि मैं तो बस एक ऑर्फन और मेरा कंपैरिजन एक अमीर फैमिली की बेटी के साथ कैसे किया जा सकता है। गुई साओ से कहता है कि तुम चुप बैठो, मैं किससे शादी करूंगा और किससे नहीं ये मैं डिसाइड करूंगा। और वो सूजी से कहता है कि चलो मैं तुम्हें रूम में लेकर चलता हूँ, और वो उसे लेकर जाता है। और साओ सोचती है कि मुझे कुछ तो करना ही होगा वरना गुई को मुझसे कोई और छीन लेगा। इधर गुई सूजी को एक रूम में लेकर आता है और सूजी तो बस उसे ही देखे जा रही थी। तो वो कहता है कि बस करो अब कितना देखोगी, और उसे बताता है कि अब से तुम इसी रूम में रहोगी। ये बोलकर वो वहाँ से चले जाता है। तभी सूजी को ऑर्फनेज से कॉल आता है। मैनेजर उसे बताता है कि यहाँ पर एक लेडी आई है और वो अपनी खोई हुई बेटी को ढूंढ रही है, इसलिए तुम अपना हेयर हमें भेज दो ताकि हम डीएनए टेस्ट कर सकें। जो सुनकर सूजी तो बहुत खुश हो गई थी कि शायद इस बार मुझे मेरे पेरेंट्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट सीन में सूजी अपना हेयर सैंपल लेकर ऑर्फनेज पहुंच जाती है और कहती कि मेरी फ्रेंड यूरी नहीं आई, हमेशा हम लोग साथ ही आते हैं और ऑर्फनेज में भी हम लोग साथ ही आए थे। तभी उसे गुई की कॉल आ जाती है। वो कहता है कि तुम कहाँ पर हो, जल्दी घर आ जाओ। तो सूजी अपना सैंपल देकर वहाँ से चली जाती है। फिर हम देखते हैं कि उसकी फ्रेंड यूरी टेबल के नीचे छुपी हुई थी। वो बाहर निकलती है और मैनेजर उसे बताता है कि यहाँ पर एक रिच लेडी आई थी और उसके गले में एक बड़ा सा लॉकेट भी था। तो यूरी उसे एक लॉकेट दिखाती है और कहती है कि क्या ऐसा लॉकेट था। मैनेजर कहता है कि हाँ सैम ऐसे ही था।
यूरी बताती है कि ये लॉकेट सूजी का है, मुझे बहुत पसंद आया था तो मैंने चुपके से ले लिया था और उसे लगा कि गुम हो गया। मैनेजर कहता है कि ये तो बहुत अच्छी बात है, अगर लॉकेट तुम्हारे पास है तो जेंग फैमिली की बेटी भी तुम ही बनोगी। और फिर वो सैंपल में से सूजी का नाम हटाकर यूरी का नाम लगा देता है। सीन में हम गुई को देखते हैं जिसको साओ ने ड्रग दे दिया था। वो बहुत ही ज़्यादा नशे में होता है, लेकिन उसे जैसे ही होश आता है वो जल्दी से यहाँ से बाहर भाग जाता है। जब साओ यहाँ पर आती है तो गुई नहीं होता, तो वो सोचती है कि मेरा प्लान तो फेल हो गया, पता नहीं गुई कहाँ चला गया। इधर गुई जा रहा होता है और वो रास्ते में सूजी से टकरा जाता है। सूजी इससे कहती है कि क्या तुम ठीक हो? सूजी उसे कोई और समझ रही थी क्योंकि अंधेरे की वजह से वो पहचान ही नहीं पाती कि ये गुई है। लेकिन गुई को तो ट्रक का नशा चढ़ने लगता है और वो उससे कहता है कि मैं तुम्हारे लिए रिस्पॉन्सिबल रहूँगा और उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। सूजी जैसे तैसे उठती है और जल्दी से वहाँ से भाग जाती है, लेकिन तभी यूरी उसे भागते हुए देख लेती और सोचती है कि ये सूजी कितनी लकी है कि इस शहर का रिच बंदा इसके हाथ लग गया। फिर वो सोचती है कि आखिर मैं इसे इतना लकी क्यों होने दूँ, मैं इसे रिप्लेस करूँगी और ये सोचकर वो वहीं पर लेट जाती है। फिर जब गुई को होश आता है तो वो उसे देखकर सोचता है कि क्या जो लड़की मेरे साथ थी वो यही थी। फिर वो यूरी से पूछता है कि क्या तुमने मेरी जान बचाई है? तो वो कहती है कि हाँ। फिर गुई उसका नाम पूछता है और कहता है कि मैं तुम्हारे लिए रिस्पॉन्सिबल रहूँगा, बस तुम मुझे थोड़ा टाइम दो, मैं तुम्हारे लिए ज़रूर कुछ करूँगा। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। इधर सूजी घर पर आती है और ग्रैंडपा से बात कर रही होती है, लेकिन उसके दिमाग में चल रहा होता है कि मैंने अपना फर्स्ट टाइम किसी स्ट्रेंजर को दे दिया और इसलिए मुझे गुई के लिए बहुत ही गिल्टी फील हो रहा है कि मैंने उसके साथ सही नहीं किया। तभी यहाँ पर गुई का भाई ली आ जाता है और वो ग्रैंडपा से कहता है कि मुझे पता चला कि आप हॉस्पिटलाइज हो गए हो, इसीलिए मैं जल्दी से अब्रॉड से वापस आ गया। फिर ली सूजी से पूछता है कि तुम कौन हो? तभी यहाँ पर गुई आ जाता है और वो उसे बताता है कि ये मेरी वाइफ है। जो सुनकर ली शॉक्ड होता है और कहता है कि अगर तुम्हारी शादी हो गई है तो जेंग फैमिली की डॉटर का क्या होगा। और वो इनविटेशन कार्ड देकर कहता है कि जेंग फैमिली ने आज हमें डिनर के लिए बुलाया है, तो क्यों ना तुम अपनी वाइफ को भी वहाँ पर लेकर चलो। नेक्स्ट सीन में सभी पार्टी में पहुँचते हैं जहाँ पर साओ सूजी को चिल्लाने लगती है कि तुम हर जगह क्यों पहुँच जाती हो, और वो सूजी के ऊपर ठंडा पानी फेंकने लगती है, लेकिन साओ बीच में आ जाता है और उसके ऊपर भी पानी गिर जाता है। तभी वहाँ पर वो लेडी आ जाती है और वो साओ को चिल्लाती है कि तुम मेरी पार्टी में ये क्या हरकतें कर रही हो। फिर वो लेडी सूजी को अपने साथ लेकर जाती है और उसे एक दूसरी ड्रेस दे देती है और बताती है कि मेरी बेटी भी सेम तुम्हारी एज की है, इसलिए जो कपड़े मैंने उसके लिए लिए थे वो तुम्हें अच्छे से आ गए हैं। तभी यहाँ पर यूरी आ जाती है और वो लेडी सूजी को बताती है ये मेरी खोई हुई बेटी है। तो यूरी एक्टिंग करते हुए सूजी से कहती है कि सूजी तुम यहाँ पर कैसे? नेक्स्ट सीन में साओ सूजी से कहती है कि अब तो जेंग फैमिली की बेटी वापस आ गई है तो अब तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, अब तो गुई की शादी उसी के साथ होगी। इधर स्टेज पर वो लेडी अनाउंस करती है कि मेरी बीस साल की खोई हुई बेटी मुझे मिल गई है। ये सब देखकर सूजी बहुत ही ज़्यादा ड्रिंक करने लगती है और सोचती है कि मतलब कि मेरे हस्बैंड की एंगेजमेंट मेरी बेस्ट फ्रेंड के साथ फिक्स थी, आखिर मैं ऐसे कैसे अपनी बेस्ट फ्रेंड का फियांसे छीन सकती हूँ। ये सब सोचकर वो बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर रही होती है। तभी यहाँ पर गुई पहुँच जाता है और उसे जल्दी से घर लेकर आ जाता है, जहाँ पर सूजी उसे किस करने लगती है और उससे कहती है कि तुम बहुत ही हैंडसम हो, बताओ तुम कितने पैसे लोगे, आज तुम्हें मेरे साथ ही रहना होगा, समझे।
और ये बोलकर उसे फिर से किस करने लग जाती है और ये लोग साथ में नाइट स्पेंड करते हैं। सुबह जब सूजी उठती है तो वो गुई को देखने लग जाती है। गुई भी उठ जाता है और फिर से उसे किस करने जा रहा होता है, लेकिन सूजी उसे रोक देती है और सोचती है कि मैं अपनी फ्रेंड के साथ ऐसे चीट नहीं कर सकती। गुई उससे पूछता है कि क्या हुआ, क्या अब तुम मुझे लाइक नहीं करती? सूजी कहती है कि कल मैं बहुत ज़्यादा ड्रंक थी और वैसे भी मैं किसी और को लाइक करती हूँ, तो कल रात जो कुछ भी हुआ उसे तुम भूल जाओ। ये बोलकर सूजी वहाँ से जाने लगती है और गुई सोचता है कि क्या ये जिसे लाइक करती है वो मैं नहीं हूँ, और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि उस रात जिस लड़की के साथ मैंने नाइट स्पेंड की थी वो सूजी ही थी। नेक्स्ट सीन में सूजी की मॉम यूरी के साथ आती है और वो ग्रैंडपा से कहती है कि मेरी बेटी की एंगेजमेंट आपकी फैमिली में फिक्स है, इसलिए मैं शादी की बात करने आई हूँ। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि सॉरी, हमारे गुई की शादी तो हो चुकी है, इसलिए अभी एंगेजमेंट कोई मायने नहीं रखती। तभी गुई और सूजी ऑफिस जाने के लिए निकल रहे होते हैं। तभी ग्रैंडपा गुई को यूरी से मिलवाते हैं। गुई यूरी को देखकर सोचता है कि ये तो वही लड़की है और यूरी जानबूझकर उसे कहने लगती है कि हम लोग फिर से मिल गए। तो सूजी की मॉम उससे पूछती है कि क्या तुम गुई को जानती हो? तो यूरी कहती है कि लास्ट टाइम जब मैं रोड पे जा रही थी तो मुझे एक बंदा मिला था जिसे ड्रग का नशा चढ़ रहा था और उसे बचाने के चक्कर में मैंने अपना फर्स्ट टाइम खो दिया और वो बंदा कोई और नहीं बल्कि गुई है। ये सुनकर सूजी तो बहुत अपसेट हो जाती है और वहाँ से चली जाती है और उसे मनाने के लिए गुई भी उसके पीछे जाता है। ये सब देखकर सूजी की मॉम यूरी से कहती है कि अब इस एंगेजमेंट का कोई फ़ायदा नहीं, मैं तुम्हारी शादी इससे भी अच्छी जगह करवाऊंगी। नेक्स्ट सीन में सूजी की मॉम को पता चलता है कि गुई और सूजी के बीच में सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है और इधर यूरी को सूजी पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि आखिर उसे सब कुछ क्यों मिल जाता है। तभी वहाँ पर मेड यूरी के लिए दूध लेकर आती है, लेकिन वो कहती है कि मुझे नहीं पीना और उसे चिल्लाकर बाहर भगा देती है। जब मेड ये बात सूजी की मॉम को बताती है तो उन्हें कुछ गड़बड़ लगती है कि बचपन में तो उनकी बेटी को दूध बहुत ज़्यादा पसंद था, लेकिन अब वो क्यों नहीं पी रही है। फिर वो अपने असिस्टेंट से कहती है कि यूरी के ऑर्फनेज में बिताए हुए समय के बारे में पता करके बताए। तो असिस्टेंट उन्हें बताता है कि यूरी की एक फ्रेंड है जिसका नाम सूजी है और वो भी सेम उसी की एज की है। इधर सूजी अपनी ग्रैंडमा को इलाज के लिए हॉस्पिटल आई होती है, तभी यहाँ पर उसकी मॉम उससे मिलने आ जाती है और उससे यूरी के बारे में पूछने लगती है। सूजी उन्हें बताती है कि यूरी को बचपन से ही दूध से एलर्जी है और वो बिल्कुल भी दूध नहीं पी सकती है, लेकिन मुझे दूध काफ़ी पसंद है, वो हमेशा ही मुझे अपना दूध दे दिया करती थी। ये सुनकर तो सूजी की मॉम को और भी ज़्यादा शक होने लगता है और सूजी के वहाँ से जाते ही वो उसका स्पून रख लेती है डीएनए टेस्ट के लिए और डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट आते ही उन्हें पता चल जाता है कि उनकी बेटी यूरी नहीं बल्कि सूजी है। ये देखकर वो बहुत ही खुश हो जाती है और उस डॉक्यूमेंट को अपने ड्रॉर में रख देती है। और फिर नेक्स्ट डे वो सूजी को अपने घर बुलाती है उसे बताने के लिए। सूजी पूछती है कि आंटी आपने मुझे आज क्यों बुलाया है? वो कहती है कि तुम मुझे आंटी मत बोलो, अब से तुम मुझे, और इतना कहते ही वो मर जाती है और उनके मुंह से खून निकलना लगता है, मतलब कि उन्हें किसी ने जहर दे दिया था। ये देखकर सूजी बहुत डर जाती है और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है कि कोई है। तभी यूरी यहाँ पर सूजी के अंकल को लेकर आ जाती है। एक्चुअल में यूरी ने सुन लिया था कि सूजी की मॉम को पता चल गया है कि उनकी बेटी यूरी नहीं बल्कि सूजी है और ये बात वो अपने भाई को बता रही होती है। उनके जाते ही यूरी उन अंकल से डील कर लेती है और कहती है कि हम तुम्हारी बहन को मार देंगे और उनके मरते ही सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम पर हो जाएगी, जिसमें से आधी से ज़्यादा प्रॉपर्टी मैं तुम्हारे नाम कर दूंगी।
और तुम जेंग फैमिली के हेड बन जाओगे। अंकल भी उसकी बातों में आ जाता है। प्रेजेंट में हम देखते हैं कि दोनों ही सूजी की मॉम के लिए रोने की एक्टिंग करने लगते हैं। गुई भी यहाँ पहुँच चुका था और सूजी तो बहुत डर गई थी। वो कहती है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया है। तभी ये लोग एक लेटर दिखाते हैं और कहते हैं कि उन्होंने सुसाइड किया है। तो गुई सूजी से कहता है कि देखो इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है, चलो अब हम घर चलते हैं, तुम थोड़ा रेस्ट कर लेना। और यूरी सूजी को देखकर सोच रही होती है कि ये तो बस शुरुआत है, आगे जो होगा ना वो तुम सह भी नहीं पाओगी। तभी इसे वॉमिट फील होती है और इसे पता चलता है कि ये प्रेग्नेंट हो गई है। फिर वो मैनेजर के पास जाकर इसके बारे में बताती है तो वो कहता है कि मैं तुम्हारी जिम्मेदारी बिल्कुल नहीं ले सकता, तुम्हें पता है ना कि मेरी खुद की फैमिली है। तो यूरी सोचती है कि क्यों ना मैं इसे गुई का बच्चा बना दूँ और वो मेरी बात पर बिलीव भी करेगा। फिर नेक्स्ट डे यूरी भी गुई की कंपनी में काम करने आ जाती है, जहाँ पर सूजी तो उसे देखकर बहुत खुश होती है क्योंकि उसे तो वो अपनी फ्रेंड मानती है। लेकिन यूरी तो मन में सोच रही होती है कि अब मैं इस सूजी को बताऊंगी। नेक्स्ट सीन में कंपनी की बोर्ड मीटिंग चल रही होती है, जहाँ पर सभी शेयर होल्डर गुई से बोल रहे होते हैं कि आखिर उसने किस ऑर्फनेज लड़की से शादी कर ली है। अगर वो अभी भी इसे डिवोर्स देकर जेंग फैमिली की बेटी से शादी करेगा तो कंपनी को बहुत फ़ायदा होगा। ये सब सुनकर सूजी को तो बहुत बुरा लग रहा होता है, लेकिन गुई उन लोगों को जवाब देता है कि ये मेरी मर्जी है कि मैं किससे शादी करूँगा और आप लोग फिक्र मत करो, मैं कंपनी की प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर दूंगा। इसके बाद भी सूजी गुई से बात नहीं कर रही होती है और उसे इग्नोर कर रही होती है। तो गुई सूजी को लेकर कार में आता है और उसे पूछता है कि तुम मुझसे दूर क्यों जा रही हो। सूजी कहती है कि बेटर होगा कि हम लोग डिवोर्स ले लें, मेरी वजह से तुम्हारी लाइफ में कितनी प्रॉब्लम्स आ रही है, तो बेटर होगा कि तुम यूरी से शादी कर लो, फिर तुम्हें बहुत फ़ायदा होगा। तो वो कहता है कि मैं कंपनी की प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूंगा, तुम फिक्र मत करो। वो कहती है कि तुम यूरी से एंगेज्ड हो और तुम्हें पता है ना कि मैं ऑलरेडी किसी और को लाइक करती हूँ, तो डिवोर्स ही हम दोनों के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा। वैसे भी हम लोग बाय चांस मिल गए थे, शायद हम लोग एक दूसरे के लिए बने ही नहीं हैं। अब वो बोले जा रही थी और गुई की बात सुनी नहीं रही थी, तो वो उसे किस करके चुप कराता है। तभी यूरी भी वहीं से जा रही होती है और वो उन दोनों को देख लेती है और वो जल्दी से इनकी फ़ोटोज़ ले लेती है और सोचती है कि अब मैं इस सूजी को बताती हूँ। इधर कोई सूजी से कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा और मुझसे दूर तुम कहीं भी नहीं जा सकते क्योंकि हम दोनों मैरिड है और मैं जल्दी हम दोनों की एक ग्रैंड वेडिंग भी रखूँगा ताकि मैं सबको बता सकूँ। ये बोलकर वो उसे हग कर लेता है। नेक्स्ट सीन में यूरी ने इन लोगों की फ़ोटो कंपनी की पोस्ट पर अपलोड कर दी थी, जिसे देखकर सूजी तो बहुत शॉक्ड होती है। उस फोटो को देखकर यहाँ पर सभी बातें करने लगते हैं कि हमारे बॉस की एंगेजमेंट तो जिंग फैमिली की बेटी के साथ हुई है, ये तो बस मिस्ट्रेस है और उन दोनों के बीच में आ रही है। तभी यहाँ पर सूजी की सुपरवाइज़र आकर उसे चिल्लाने लगती है कि तुम्हारी वजह से क्लाइंट ने हमारे साथ प्रोजेक्ट करने से मना कर दिया है क्योंकि वो तुम जैसी लड़की से अपने डिज़ाइन नहीं बनवाना चाहते। आखिर तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम हमारे बॉस की वाइफ बन सकती हो। और वो उसे मिस्ट्रेस कहते हुए उसे ज़मीन पर गिरा देती है। तभी यहाँ पर गुई आकर सबको चिल्लाता है कि ये तुम क्या कर रहे हो और सभी को अपने मैरिज सर्टिफिकेट दिखाता है और बताता है कि सूजी मेरी लीगल वाइफ है।
और वो सुपरवाइज़र को जॉब से निकाल देता है और बताता है कि मैं नेक्स्ट वीक ही सूजी के साथ ग्रैंड वेडिंग करने वाला हूँ और मैं देखता हूँ कि कंपनी में कौन है जो मेरी वाइफ के बारे में ऐसी बातें करेगा, मैं उसे भी जॉब से निकाल दूंगा। नेक्स्ट सीन में यूरी कंपनी की कुछ इन्फॉर्मेशन लीक कर देती है। नेक्स्ट सीन में गोई की शादी वाले दिन ही उसे ये बैड न्यूज़ मिलती है कि कंपनी की बहुत सी इन्फॉर्मेशन लीक हो गई है और असिस्टेंट ये भी बताता है कि आपकी और सूजी की वेडिंग के बारे में भी रिपोर्टर्स को पता लग गया है और सभी वेडिंग हॉल के बाहर पहुंच गए हैं। गोई उससे कहता है कि पहले तो ये पता करो कि कंपनी की इन्फॉर्मेशन किसने लीक की है, साथ ही ये भी कि हमारी वेडिंग के बारे में रिपोर्टर्स को किसने बताया। इधर सूजी तो अच्छे से तैयार होकर बैठी थी और वो ग्रैंडपा और ली से बातें कर रही होती है। इधर कोई उस रिपोर्टर को पकड़ लेता है और उससे पूछता है कि बताओ कि मेरी कंपनी की इन्फॉर्मेशन के बारे में तुम्हें किसने बताया। पहले तो वो नहीं बता रहा होता है, तो गुई उससे कहता है कि अगर तुमने नहीं बताया तो मैं तुम्हारी फैमिली को नहीं छोड़ूंगा। तो वो रिपोर्टर सूजी का नाम ले लेता है कि सबके पीछे सूजी का हाथ है, उसी ने आपकी कंपनी की इन्फॉर्मेशन लीक करवाई है और आपकी और उसकी फ़ोटो भी उसी ने दी थी। गुई कहता है कि अगर वो मुझसे शादी करने के लिए ये सब कर रही है तो वो मेरी फैमिली को हार्म क्यों करेगी, वो कंपनी की इन्फॉर्मेशन क्यों लीक करती। वो रिपोर्टर कहता है कि क्योंकि वो ली को डेट कर रही है और आपके साथ सिर्फ एक्टिंग कर रही है ताकि आपकी सीईओ की पोजीशन छीन कर वो ली को दे सके। गुई तो ये सब सुनकर बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाता है। इधर सूजी तो बहुत खुश होती है और ली उसकी फ़ोटोज़ ले रहा होता है। तभी यहाँ पर गुई पहुँच जाता है और उसे एक थप्पड़ लगाता है और कहता है कि चली जाओ यहाँ से, मैं तुम्हें दोबारा नहीं देखना चाहता हूँ और आज की हम दोनों की वेडिंग मैं कैंसिल कर रहा हूँ। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। फिर गुई अपनी कार में बैठने जा रहा होता है, तभी एक गुंडा उसे चाकू मारने आता है और प्लान के हिसाब से यूरी वहाँ पर पहुँच जाती है और चाकू उसे लग जाता है। गुई कहता है कि तुमने मुझे क्यों बचाया, तो वो कहती है कि मैं तुम्हारे साथ कुछ भी होते हुए नहीं देख सकती, मैं तुम्हें सच में बहुत पसंद करने लगी हूँ। ये बोलकर ही वो बेहोश हो जाती है। फिर गुई उसे जल्दी से लेकर हॉस्पिटल जाता है, जहाँ पर डॉक्टर उसे बताता है कि वो दो महीने प्रेग्नेंट थी और अब उसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। गुई सोचता है कि दो महीने पहले ही वो दिन था, आखिर मैंने ये सब क्या कर दिया। इधर सूजी तो बहुत ही ज़्यादा सैड होती है। ग्रैंडपा उससे कहते हैं कि तुम टेंशन मत लो, ली और मैं मिलकर सब कुछ पता कर लेंगे। तभी सूजी को उसकी मॉम के असिस्टेंट का कॉल आता है जो उसे बता देता है कि तुम जेंग फैमिली की बेटी हो और अगर तुम जानना चाहती हो कि तुम्हारी मॉम को किसने मारा है तो तुम मुझसे मिलने आओ। लेकिन सूजी के वहाँ पहुँचने से पहले ही असिस्टेंट को कोई मार के चला जाता है। तभी यहाँ पर सूजी भी पहुँच जाती है और वो असिस्टेंट मरने से पहले उसे बता देता है कि सबके पीछे यूरी का हाथ है, जो सुनकर सूजी रोने लगती है और सोचती है कि मैं सारा सच पता करके रहूंगी। इस में गुई रात को घर आकर ड्रिंक करने लगता है। तभी यहाँ पर सूजी आती है। गुई उसे चिल्लाने लगता है कि क्या तुम्हें जरा से भी शर्म नहीं है जो तुम मेरे सामने वापस आ गई, तुम अभी के अभी यहाँ से चली जाओ, मुझे तुम्हें देखना ही नहीं है। सूजी उसे बताती है कि जेंग फैमिली की असली बेटी मैं हूँ और इस सब के पीछे यूरी का हाथ है और वो मुझे फंसा रही है। तो वो कहता है कि अच्छा, अगर जेंग फैमिली की बेटी तुम हो तो वो लोग तुम्हें एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे हैं और तुम कह रहे हो कि यूरी तुम्हें फंसा रही है, तो क्या वो तुम्हें फंसाने के लिए अपने बच्चे तक को मार देगी।
ये सुनकर सूजी कहती है कि क्या उसका बच्चा नहीं रहा? जो सुनकर गुई कहता है कि अच्छा तो तुम्हें इस बारे में पहले से पता था कि यूरी मेरे बच्चे से प्रेग्नेंट है। उस दिन मुझे किसी ने ड्रग दे दिया था और रास्ते में मैंने उसके साथ ये सब कर दिया था। तो सूजी समझ जाती है कि उस दिन वो लड़का कोई और नहीं बल्कि गुई था और वो उसे बताती है कि उस दिन तुम्हारे साथ यूरी नहीं बल्कि मैं थी, तो फिर आखिर वो कैसे प्रेग्नेंट हो सकती है। गुई उसे चिल्लाने लगता है कि तुम झूठी कहानियाँ बनाना बंद करोगी। वो कहती है कि मैं कोई कहानी नहीं बना रही हूँ, मैं जो भी कह रही हूँ ये सब सच है। लेकिन गुई उसकी एक भी बात पर भरोसा नहीं करता और उसे कहता है कि तुम कितनी चीप हो और कहता है कि अगर तुम खुद मेरे पास आई हो तो तुम मुझे ब्लेम नहीं कर सकती। और उसके साथ नाइट स्पेंड करता है और सुबह होते ही उसे कहता है कि तुम निकल जाओ यहाँ से, मुझे तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। तो फिर सूजी रोते हुए ग्रैंडपा के पास जाती है और उन्हें बताती है कि गुई को मेरी बातों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। ग्रैंडपा उसे कहते हैं कि तुम फिक्र मत करो, मैं सारा सच पता करूँगा। नेक्स्ट सीन में गुई हॉस्पिटल में यूरी की केयर कर रहा होता है। जैसे उसे होश आता है वो एक्टिंग करने लगती है कि पहले ही मैं अपनी मॉम को खो चुकी हूँ, अब मैं तुम्हें नहीं खोना चाहती। गुई उसे बताता है कि अब तुम्हारा बच्चा नहीं रहा, तो वो कहती है कि सॉरी, मैंने पहले तुम्हें इस बारे में नहीं बताया, एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा डर रही थी कि मैं तुम्हें इस बच्चे के बारे में कैसे बताऊँ। अब गुई को यूरी के लिए गिल्टी फील हो रहा होता है और वो उससे कहता है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुमसे शादी कर सकता हूँ। जो सुनकर यूरी तो बहुत ही खुश हो जाती है, लेकिन तभी यहाँ पर ग्रैंडपा आ जाते हैं और कहते हैं कि मैं इस बात से एग्री नहीं हूँ, क्या तुम भूल गई कि तुम और सूजी लीगल कपल हो। गुई कहता है कि ग्रैंडपा सूजी बहुत ही चालाक है और सारे एविडेंस उसी के खिलाफ है, जिससे कि ये प्रूफ हो जाता है कि सारी चीज़ों के पीछे वही है। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि चाहे जो हो जाए, लेकिन मैं इस लड़की को कभी अपनी बहू एक्सेप्ट नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे अच्छे से पता है कि आखिर चालाक लड़की है कौन। ये बोलकर ग्रैंडपा वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन यूरी को तो उन पर बहुत गुस्सा आ रहा होता है। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडपा को सूजी की डीएनए रिपोर्ट मिल जाती है, जिससे ये प्रूफ हो गया था कि सूजी ही जेंग फैमिली की बेटी है। ग्रैंडपा ली से कहते हैं कि अभी हमें और भी एविडेंस ढूंढना होगा, तभी हम सूजी की हेल्प कर पाएंगे। नेक्स्ट सीन में ऑर्फनेज का मैनेजर डॉक्टर फैंग के पास पहुंचता है, क्योंकि असली डीएनए के सैंपल उसी के पास थे। तो वो डॉक्टर से कहता है कि ये सैंपल किसी के भी हाथ नहीं लगने चाहिए और वो बदले में उसे यूरी के साथ नाइट स्पेंड करने का मौका देता है। जिसके बाद डॉक्टर फैंग यूरी के पास पहुंच जाता है और उसे हैरेस करता है, जिससे कि यूरी की कंडीशन काफ़ी ख़राब हो जाती है और उसे हॉस्पिटल आना पड़ता है, जहाँ पर गुई को लग रहा होता है कि इस सब के पीछे सूजी का हाथ है। वो घर आकर उसे चिल्लाने लगता है तो ग्रैंडपा उससे कहते हैं कि क्या तुम्हें सूजी पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, वो ऐसा नहीं कर सकती है। सूजी भी इससे कहती है कि मैंने कुछ नहीं किया है, लेकिन गुई को तो उस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता और वो कहता है कि तुम्हारा ली के साथ अफेयर है, मुझे तुम दोनों के बारे में सब कुछ पता लग गया है और मुझे पता है कि तुम इसीलिए मुझसे पीछे छुड़ाना चाहती थी और मुझसे डिवोर्स लेना चाहती थी। ग्रैंडपा गुई को चिल्लाते हैं कि अब बस कर दो। नेक्स्ट सीन में गुई डॉक्टर फैंग को पकड़ लेता है और उससे असली डीएनए रिपोर्ट मांगता है। तो वो कहता है कि ठीक है मैं लेकर आता हूँ, लेकिन वो तो यूरी के पास पहुंच जाता है और उसे कहता है कि तुम लोग मुझे पैसे दोगे तो, तो मैं असली रिपोर्ट गुई को नहीं दूंगा और उसे कभी पता नहीं चलेगा कि जेंग फैमिली की असली बेटी सूजी है ना कि तुम।
तो यूरी उसे मार देती है और सोचती है कि अब तो किसी को भी इस बारे में पता नहीं लगेगा। तभी यहाँ पर सूजी भी डॉक्टर से मिलने के लिए आई थी तो यूरी उसे बेहोश कर देती है और उसके हाथ में चाकू पकड़ा देती है। जब सूजी को होश आता है तो वो देखती है कि यहाँ पर डॉक्टर की लाश पड़ी है और डर कर वहाँ से भागने लगती है। तभी यहाँ पर गुई पहुँच जाता है और उसे लगता है कि इसी ने डॉक्टर को मारा है, ताकि ये सच पता ना चल जाए कि वो झूठ कह रही थी। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडपा गुई से कहते हैं कि सूजी किसी को नहीं मार सकती है। गुई कहता है कि सारे एविडेंस सूजी के खिलाफ है और अगर उसने नहीं मारा तो किसने मारा होगा। तभी गुई को कॉल आता है कि यूरी की तबीयत ठीक नहीं है तो वो हॉस्पिटल के लिए निकल जाता है। लेकिन ग्रैंडपा सूजी को इनोसेंट प्रूव करना चाहते थे तो वो डॉक्टर के ऑफिस पहुंचकर डीएनए रिपोर्ट ढूंढ लेते हैं। लेकिन तभी यहाँ पर मैनेजर आकर उन्हें चाकू मार देता है। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडपा हॉस्पिटल में होते हैं जहाँ पर उन्हें होश नहीं आ रहा होता। जब सूजी को पता चलता है तो वो भी हॉस्पिटल आती है, लेकिन गुई उसे ग्रैंडपा से नहीं मिलने देता। फिर सूजी यूरी से मिलने जाती है तो वो सारी चीज़ें कबूल लेती है कि हाँ, इन सब के पीछे मैं ही हूँ और ग्रैंडपा को भी इस हालत में मैंने ही पहुँचाया है और अब तुम खुद ही मेरे पास आई हो तो तुम्हें भी मेरे साथ एक्टिंग करनी होगी। फिर वो खुद ही नीचे गिर जाती है और अपने सिर में चोट लगा लेती है और जोर जोर से चिल्लाने लगती है कि तुम मुझे मत मारो, मैंने ग्रैंडपा को कुछ नहीं किया। तभी यहाँ पर गुई आ जाता है और वो यूरी पर ही भरोसा करता है और वो सूजी को चिल्लाने लगता है कि तुम ऐसे कैसे कर सकती हो और उसे कहता है कि यूरी तुम्हें नहीं देखना चाहती तो तुम यहाँ से चली जाओ और मुझे भी तुम्हारी शकल नहीं देखनी। नेक्स्ट सीन में यूरी मैनेजर के साथ मिलकर प्लान बना रही होती है कि हमें ग्रैंडपा को मार देना चाहिए, नहीं तो अगर उन्हें होश आ गया तो हमारा सारा प्लान खराब हो जाएगा। फिर रात में एक बंदा ग्रैंडपा को पॉइजन का इंजेक्शन देने आता है। तभी यहाँ पर सूजी भी ग्रैंडपा से मिलने के लिए आती है तो बंदा जल्दी से वहाँ से भागने लगता है और वो जानबूझकर इंजेक्शन सूजी के बैग में डाल देता है। सूजी देखने लगती है कि ग्रैंडपा को क्या हुआ। तभी यहाँ पर गुई पहुँच जाता है और वो उसे धक्का देते हुए कहता है कि तुमने ग्रैंडपा के साथ क्या किया। तभी सूजी के बैग से वही इंजेक्शन निकलता है। सूजी कहती है कि मुझे नहीं पता कि ये कहाँ से आया, अभी एक आदमी मुझसे टकराया था, ज़रूर उसी ने ये डाला होगा। जिसके बाद डॉक्टर ग्रैंडपा का ट्रीटमेंट करते हैं और वो गुई को बताते हैं कि ग्रैंडपा पैरालाइज हो गए हैं। जो सुनकर गुई सूजी पर गुस्सा करने लगता है और कहता है कि अब तुम खुश हो, तुमने ग्रैंडपा की यह हालत कर दी। सूजी कहती है कि मैंने कुछ नहीं किया, इस सब के पीछे यूरी का हाथ है। लेकिन गुई उस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करता और उसे धक्का दे देता है, जिससे कि उसके हाथ में चोट आ जाती है। नेक्स्ट सीन में जब सूजी को होश आता है तो गुई उसके पास होता है और उसे कहता है कि अब तुम्हारा हाथ किसी काम का नहीं, अब तुम इससे डिज़ाइन नहीं बना पाओगे, लेकिन तुमने जो मेरे ग्रैंडपा की हालत की है उसके बदले में तो ये कुछ भी नहीं है, इसलिए इतना तो तुम डिज़र्व करती हो। सूजी सोचती है कि ये तो मेरी बातों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करेगा, इसलिए अब मुझे खुद ही सारा सच पता लगाना होगा। तो सूजी उससे कहती है कि कल से मुझे ऑफिस में काम करना है। नेक्स्ट सीन में सूजी यूरी के खिलाफ सबूत ढूंढने जाती है, लेकिन यूरी उल्टा उस पर ही उसके डिज़ाइन चोरी का इल्ज़ाम लगा देती है। और यहाँ पर भी गुई यूरी पर ही भरोसा करता है और सूजी पर नहीं। यहाँ पर सूजी बार बार उसे कहती है कि मैंने कुछ नहीं किया है, तो गुई उससे कहता है कि तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि मैं तुम्हें जेल नहीं पहुँचा रहा हूँ। नेक्स्ट सीन में यूरी मैनेजर को फंसाने के लिए गुई तक उसके खिलाफ सारे एविडेंस पहुँचा देती है, जिससे ये प्रूफ हो गया था कि उसके ग्रैंडपा की हालत मैनेजर ने ही की है।
तो गुई मैनेजर को ढूंढने के लिए बोलता है, लेकिन इधर यूरी तो मैनेजर को मार देती है और सूजी को बेहोश करवा कर वहीं पर लिटा देती है। फिर जब गुई यहाँ पर पहुँचता है तो वो सूजी के हाथ में खून देखकर समझता है कि सूजी ने ही मैनेजर को मारा है। सूजी कहने लगती है कि मैंने कुछ नहीं किया है, तभी वो अचानक बेहोश हो जाती है। ये देखकर गुई उसे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाता है, जहाँ पर डॉक्टर गुई को बताता है कि सूजी प्रेग्नेंट है, वो बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी है, अगर वो वापस से ऐसे ही परेशान होगी तो बच्चे को कुछ भी हो सकता है। गुई डॉक्टर से कहता है कि सूजी को उसकी प्रेगनेंसी के बारे में पता नहीं लगना चाहिए। तभी असिस्टेंट आकर गुई को बताता है कि उस मैनेजर को चाकू से मारा गया है और मिस सूजी के हाथ में तो चोट थी, तो वो किसी को चाकू से कैसे मार सकती है। जो सुनकर गुई को शक हो जाता है और वो इसे यूरी के बारे में सब कुछ पता करने के लिए कहता है और यूरी बाहर खड़ी सब कुछ सुन लेती है कि गुई इस पर शक कर रहा है। नेक्स्ट सीन में गुई सूजी के लिए खाना लेकर आता है और उसे कहता है कि तुम्हें सारा फिनिश करना है। नेक्स्ट सीन में यूरी ने सूजी को मारने के लिए एक बंदा भेजा था, लेकिन तभी यहाँ पर गुई आ जाता है और वो सूजी को बचा लेता है। फिर सूजी गुई से कहती है कि प्लीज़ तुम मुझे छोड़कर कहीं मत जाना, मुझे डर है कि कोई मुझे मार देगा। तो गुई उसके साथ रुक जाता है और उसे कहता है कि तुम ये मत सोचना कि मैं तुम्हारी फ़िक्र कर रहा हूँ, बस मुझे डर है कि तुम मेरे पीठ पीछे किसी को मारने की कोशिश ना करो। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडपा ठीक हो गए थे और सूजी को अपने साथ बोर्ड मीटिंग में लेकर जाते हैं और वहाँ पर सभी को डीएनए रिपोर्ट दिखाकर कहते हैं कि सूजी ही जेंग फैमिली की असली बेटी है। लेकिन गुई को इस बात पर भरोसा नहीं हो रहा होता, वो कहता है कि ग्रैंडपा ये एविडेंस झूठे होंगे। तभी यूरी कहने लगती है कि तुम मुझे झूठे इल्ज़ाम में क्यों फंसा रही हो, क्या तुम मुझसे इतनी नफरत करती हो। और फिर वो सभी को सूजी और ली की फ़ोटो दिखाती है और कहती है कि इसका ली के साथ अफेयर चल रहा है और ये सब वो उसी के लिए कर रही है। जो देखकर गुई गुस्से से सूजी को घर लेकर जाता है और उसे कहता है कि तुम कब तक एक्टिंग करती रहोगी कि तुम्हारे और ली के बीच में कुछ नहीं है, अब तो उस फोटो से सब साबित हो गया। वो कहती है कि तुम मेरे बारे में सब गलत सोच रहे हो और यूरी तुमसे झूठ बोल रही है। ये बोलकर वो भाग जाती है। तभी ग्रैंडपा आकर गुई को चिल्लाते हैं। यहाँ पर गुई ग्रैंडपा से कहता है कि मुझे यूरी पर शक है क्योंकि जब भी मैं किसी के बारे में पता करने की कोशिश करता हूँ कोई ना कोई उसे मार देता है और सारे एविडेंस हमेशा सूजी के खिलाफ होते हैं, इसलिए ग्रैंडपा आपको मेरे साथ मिलकर एक्टिंग करनी होगी ताकि हम सारा सच पता कर पाए। नेक्स्ट सीन में यूरी ग्रैंडपा और ली का एक्सीडेंट करवा देती है, जिसके बाद गुई को पता चलता है कि उन दोनों की बॉडी तक नहीं मिली। नेक्स्ट सीन में सूजी को वॉमिट फील हो रही थी तो मैड उससे कहती कि ज़रूर आप प्रेग्नेंट हो गई होगी। तभी गुई आके कहता है कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता, ज़रूर इसकी तबीयत ख़राब होगी। जिसके बाद यूरी जानबूझकर सूजी के ऊपर गुस्सा करने लगता है ताकि यूरी देखे और उसे बिल्कुल भी शक ना हो कि यूरी को उसकी बातों पर भरोसा नहीं है। जिसके बाद यूरी डिसाइड करती है कि उसे सूजी को रास्ते से हटाना होगा, इसलिए वो सूजी को किडनैप करवा लेती है। तभी यहाँ पर ली सूजी को बचाने के लिए पहुँच जाता है, लेकिन उसे पता चल जाता है कि गुई आ रहा है तो वो छुप जाता है और फिर गुई सूजी को यहाँ से बचा कर ले जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ग्रैंडपा और ली दोनों को ही कुछ नहीं हुआ था, वो दोनों ही गुई के साथ प्लान में मिले हुए थे और सभी मिलकर ये प्रूफ कर देते हैं कि इन सब के पीछे यूरी का हाथ था और सूजी के अंकल भी उसके साथ मिले हुए थे। फिर ये लोग यूरी को जेल पहुंचा देते हैं। जिसके बाद गुई सूजी से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाता है और उसे पुरानी सारी चीज़ों के लिए सॉरी कहता है और उसे ये भी बता देता है कि वो प्रेग्नेंट है। नेक्स्ट सीन में सूजी और गुई की ग्रैंड वेडिंग होती है और इसी के साथ इस ड्रामा की यहाँ पर हैप्पी एंडिंग हो जाती है। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.